नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल पे। Railway ग्रुप डी के छात्रों के लिए एक और नया अपडेट आ चुका है, नया नोटिस जारी हो चुका है। जितने भी RRB ग्रुप डी के छात्र आज की वीडियो देख रहे हैं, फेज़ वन, टू, थ्री, फोर और फाइव के छात्रों के लिए काफ़ी बड़ी अपडेट। आंसर की जारी होने के बाद आप लोगों के कितने मार्क्स तक बढ़ेंगे और साथ ही साथ नया कट ऑफ और रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा और यहाँ पर कितने छात्रों के कौन कौन से ऑब्जेक्शन क्वेश्चन में हो रहे हैं, पूरी अपडेट आज की इस वीडियो में मिलने वाली है। आज की वीडियो Railway ग्रुप डी के छात्रों के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होगी, तो अंत तक बने रहे। और आगे बढ़ने से पहले Railway भर्ती बोर्ड अब एक्शन में आ चुका है और आज आप लोगों की आंसर की जारी करने के बाद आप सभी लोगों के रिजल्ट पर भी काफ़ी बड़ी अपडेट जारी कर दी है। आपको बता दें Railway group D answer key 2022 की लाइव अपडेट आ चुकी है, आंसर की जारी हो चुकी है। सभी छात्र official site R R B C D G dot G O V dot in पर जाकर अपने अपने आंसर की डाउनलोड कर पाएंगे। लेकिन अगर किसी छात्र को नहीं मिल रहा कैसे डाउनलोड करना है तो वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक आप लोग अवेलेबल करा देंगे, उस पर क्लिक करके देख लेंगे। और इस दिन जारी होगा आरआरबी ग्रुप डी का रिजल्ट। आपको बता दें काफ़ी बड़ी अपडेट आ रही है। Phase one, phase two, phase three, four और फाइव के जितने भी हमारे छात्र हैं, आपको बता दें चौदह अक्टूबर को ग्रुप डी परीक्षा के लिए आंसर की जारी करने के बाद यदि आप लोग आंसर की नहीं देख पाए तो ज़रूर देखें। इसके बाद आप लोगों का जो रिस्पॉन्स सीट है और जो ऑब्जेक्शन की तिथि वो भी आ चुकी है। आपको बता दें पंद्रह अक्टूबर से लेकर उन्नीस अक्टूबर तक की सभी छात्र आरआरबी की ऑफिशियल साइट पर जो है ऑब्जेक्शन कर पाएंगे। अगर आप लोगों को किसी क्वेश्चन में डाउट लग रहा है कि ये क्वेश्चन जो है मेरा सही है और जबकि बोर्ड ने जो है गलत दिया है, तो वहाँ पे आप लोग प्रति क्वेश्चन पचास रुपये के हिसाब से जो है ऑब्जेक्शन कर पाएंगे और ये ऑब्जेक्शन सिर्फ और सिर्फ उन्नीस अक्टूबर तक की मान्य रहेगा। इसके बाद बात करें कि रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा, तो आपको बता दें ऑब्जेक्शन हो जाने के बाद यानी कि उन्नीस अक्टूबर तक ऑब्जेक्शन हो जाने के बाद आप सभी लोगों का अगले महीने यानी कि नवंबर के फर्स्ट वीक में पाँच नवंबर तक आप सभी का जो रिजल्ट है अब दोस्तों वो भी जारी कर दिया जाएगा। और ये काफ़ी बड़ी अपडेट है। आपको बता दें आप लोगों के लिए एक और काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट जारी हो चुकी है। जितने भी छात्र हमारे रिजल्ट का वेट कर रहे थे, रिजल्ट जारी हो जाएगा। इसके बाद क्या होगा तो आपको बता दें शारीरिक पात्रता परीक्षा क्वालिफाई करने वाले उम्मीदवारों को दस्तावेज वेरिफिकेशन यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। तो आपको बता दें आप लोगों का पाँच नवंबर दो हज़ार बाईस तक आप सभी का रिजल्ट जो है ऑफिशियल साइट पर जारी हो जाने के बाद आप सभी लोगों का जो है फिजिकल टेस्ट होगा। जैसा कि हमने आपको बताया था कि फिजिकल टेस्ट में इस बार पैंतीस किलो जो आप लोगों का भार होगा, सौ मीटर दौड़ना पड़ेगा, ठीक है, उसको लेकर। और यहाँ पे आप लोगों को बता दें काफ़ी बड़ी अपडेट आ रही है। शिक्षक शारीरिक पात्रता परीक्षा क्वालिफाई करने वाले छात्र ही यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में पहुँचेंगे। तो आप लोगों का नेक्स्ट टारगेट अब जो है आपका फिजिकल टेस्ट होना चाहिए, क्योंकि physical test railway group D का वाकई में अन्य किसी <coughs> फिजिकल टेस्टों की तुलना में काफ़ी ज़्यादा कठिन है। बात करें तो यहाँ पे हमारे जितने भी मेल कैंडिडेट हैं पैंतीस किलोग्राम वजन के साथ जो है दो मिनट में सौ मीटर की दूरी तय करनी होगी, ठीक है। साथ ही साथ चार मिनट पंद्रह सेकंड में एक किलोमीटर की दौड़ निकालना होगा। तो ये काफ़ी बड़ी एक चुनौती होगी Railway ग्रुप डी के लिए, छात्रों के लिए पीईटी क्वालिफाई करना। तो काफ़ी बड़ी अपडेट आ रही है। आपको बता दें आप सभी लोगों का रिजल्ट अब यहाँ पे पाँच नवंबर तक जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि उन्नीस अक्टूबर तक ऑब्जेक्शन मांगे गए। उन्नीस अक्टूबर के बाद आप सभी की जो फाइनल आंसर की है वो नवंबर के अंत तक अट्ठाईस अक्टूबर तक जो है ये आप लोगों का दोस्तों फाइनल आंसर की जारी कर दी जाएगी और आपका अगले महीने यानी कि नवंबर के फर्स्ट वीक में ही आपका रिजल्ट ऑफिशियल अनाउंसमेंट जो है करी जा सक सकती है। और वहीं आपको बता दें फिजिकल टेस्ट पर काफ़ी बड़ी अपडेट आ रही है। फिजिकल आप सभी लोगों का अब शुरू होंगे।